Hello friends, welcome to xmart creator. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि tiki app पर आप किसी भी वीडियो को प्राइवेट में सेव कैसे कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और उसके बगल के बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर ले। tiki app पर किसी भी वीडियो को प्राइवेट में सेव करने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल में tiki app को ओपन कर लेना होगा। तो चलिए सबसे पहले tiki app को ओपन करते हैं। tiki app के ओपन हो जाने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। तो जैसा कि आप tiki app पर किसी भी वीडियो को प्राइवेट में सेव करना चाहते हैं तो सिंपली आपको नीचे में प्लस आइकन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा और आपका जो मोबाइल का कैमरा है जो यहाँ पर ओपन होकर आ जाता है। तो सिंपली आप अपने मोबाइल के कैमरे से भी यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपली अपने मोबाइल के गैलरी से किसी एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो रिकॉर्ड कर लेने के बाद आपको सिंपली अपने यहाँ पर एडिटिंग कर लेना है। आप यहाँ पर सिंपली म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, अपने वीडियो पे इफेक्ट लगा सकते हैं। तो सारी चीज़ हो जाने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं सिंपली आप पोस्ट वाले ऑप्शन पर आ जाते हैं। तो जैसा कि आपने वीडियो को रिकॉर्ड कर लिया है और आप चाहते हैं tiki app पर सिंपली वीडियो को प्राइवेट में रखना, आप इसे पब्लिकली पब्लिश नहीं करना चाहते हैं, तो आपको सिंपली who can see पर एक क्लिक कर देना है। Who can see पर एक क्लिक करने के बाद जैसा कि अभी देख सकते हैं कि ये वीडियो है जो सिंपली पब्लिकली है, तो इसे प्राइवेट करने के लिए आपको प्राइवेट पर एक क्लिक कर देना होगा। उसके बाद सिंपली अगर चाहते हैं आप इस वीडियो को ड्राफ्ट में सेव करना तो आपको सिंपली ड्राफ्ट में से एक क्लिक कर देना है। तो सिंपली आप इस वीडियो को प्राइवेट में पब्लिश करना चाहते हैं tiki app पर, तो सिंपली आपको पोस्ट पर एक क्लिक कर देना होगा। पोस्ट पर एक क्लिक करते हैं, जो वीडियो आपने प्राइवेट में सेव किया है वो सिंपली प्राइवेटली यहाँ पर tiki app पर अपलोड स्टार्ट हो रहा है। तो सिंपली आपको वेट कर लेना होगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि tiki app पर मैंने किसी एक वीडियो को प्राइवेट में अपलोड किया है, तो सिंपली यहाँ पर शो कर रहा होगा। तो इस तरह से आप भी tiki app पर किसी भी वीडियो को आसानी से प्राइवेट में सेव कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं।